Hello class, selection mind online academy में आपका स्वागत है। ये हमारा ट्रिक्स का दूसरा वीडियो है। इस वीडियो में बात करेंगे हम वैदिक काल से जुड़ी हुई कुछ इम्पोर्टेंट ट्रिक्स की। सबसे पहले हम उन टॉपिक्स को देख लेते हैं जिनके क्वेश्चन आप इस वीडियो को देखने के बाद सॉल्व कर पाएंगे। पहला है वेदांग, उपवेद संकलनकर्ता, ब्रह्मण ग्रंथ, पुराण, नदी, प्रशासनिक इकाई। वेदांग, वेद अंग, इसे आप वेदांत से कंफ्यूज नहीं करेंगे। वेदांत कहा जाता है उपनिषद को, जिसकी संख्या है एक सौ आठ। अगर वेदांग की संख्या पूछी जाए तो छः। इसे मानव शरीर से तुलना की गई है, जैसे निरुक्त की कान से, निरुक्त मतलब उत्तर। अगर कोई उत्तर देता है तो आप कान से सुनेंगे, निरुक्त कान। शिक्षा नाक, यदि आप शिक्षित होते हैं तो आपके घर वालों की नाक ऊंची हो जाती है, तो शिक्षा नाक। कल्प हाथ, कल्प मतलब कार्य, आप कोई कार्य करेंगे हाथ से करेंगे, कल्प हाथ। व्याकरण जैसे उपसर्ग, धातु आदि को बोलने के लिए आप मुख का प्रयोग करते हैं, तो व्याकरण मुख। ज्योतिषी आँख, आप किसी ज्योतिष के पास जाएंगे या आप कुंडली दिखाएं, हाथ या चेहरा, वो देखेगा अपनी आँख से, इसलिए ज्योतिष आँख। छंद पैर, पायल पैर में पहनी जाती है जो छन छन करती है, तो छंद पैर। निरुक्त मतलब उत्तर कान से, शिक्षा नाक से, अगर आप शिक्षित होंगे तो नाक ऊंची हो जाएगी। कल्प कार्य जो कि हाथ से होता है। व्याकरण बोलने के लिए मुख का प्रयोग, ज्योतिष देखने के लिए आंख का प्रयोग, छंद मतलब पायल पहनी जाएगी पैर में जो करेगी छन छन पैर। इसे हम एक ट्रिक के माध्यम से समझते हैं। निशी कब जाय छे, ये राजस्थानी भाषा है कि निशी कब जाना है, तो निशी कब जाय छे, तो निशी निरुक्त है, शी से शिक्षा, का से कल्प, बा से व्याकरण, जाय से ज्योतिष, छा से छंद। एक बार फिर देखते हैं, निरुक्त, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, ज्योतिष और छंद। साथियों, कई लोग वेदों को भी ट्रिक के माध्यम से याद करते हैं, तो वो ट्रिक क्या है? सारी आयु, सारी आयु, सा से सामवेद, री ये ये री है, सारी री से ऋग्वेद, आ से अथर्ववेद और यु से यजुर्वेद। सारी आयु, सारी आयु। सामवेद, ऋग्वेद, आ से अथर्ववेद, या से यजुर्वेद। अब हम उपवेद के बारे में भी देखते हैं। इसकी ट्रिक है आय गंध सी। आय, आय मतलब अगर आपने कोई काला काम, गंदा काम करके पैसा कमाया है तो वो आय गंध सी होती है, इसलिए आय गंध सी। और इसे ट्रिक से कैसे याद करेंगे, तो हमने सारे वेदों को लाइन से लिख लिया। अब आय गंध सी, आय गंध सी, आय से हो जाएगा आयुर्वेद, गंध से हो जाएगा गांधर्ववेद, धा से धनुर्वेद, सी से शिल्पवेद। एक बार फिर देखते हैं, आय से आयुर्वेद, गंध से गंधर्ववेद, धा से धनुर्वेद, सी से शिल्पवेद। ये आप लाइन से लिखेंगे। अब हम उपवेद के संकलनकर्ताओं के बारे में भी देख लेते हैं। संकलनकर्ताओं के बारे में तो ये कौन है? लाइन से प्रजापति, नारद, विश्वामित्र, विश्वकर्मा। आय प्रजा, जो सरकार की आय होती है वो प्रजा से होती है, टैक्स के माध्यम से होती है। तो आयुर्वेद प्रजापति, आयुर्वेद प्रजापति। गंधर्व तो गाना, सामवेद गायन का एक वेद है और हमने ब्राह्मण ग्रंथों में भी देखा था जाप तो जैमिनी पंचविश, तो यहाँ पर भी गाना है और गाना कौन करेगा, जाप कौन करेगा? नारद जी। क्या जाप करेंगे? नारायण नारायण। तो गांधर्व नारद। अब अगला धनुर्वेद, धनुर्वेद का विश्वामित्र। मित्र हमें मित्र सिखाएगा धनुर्विद्या, मित्र धनुर्विद्या, जैसे कर्ण ने सिखाया था उसी तरह धनुर्वेद विश्वामित्र। अब अथर्ववेद का है शिल्पवेद और इसके संकलनकर्ता विश्वकर्मा। तो शिल्प कर्म, शिल्प करना मतलब किसी चीज़ को बनाना ही होता है शिल्प, तो शिल्प एक कर्म है। तो शिल्पवेद विश्वकर्मा, शिल्पवेद विश्वकर्मा। एक बार लाइन से देखते हैं सभी को। आय प्रजा, आयुर्वेद प्रजापति, गाना गांधर्ववेद नारद, धनु धनुष मित्र, धनुर्वेद विश्वामित्र, शिल्प कर्म, शिल्पवेद विश्वकर्मा। इजी। ब्राह्मण ग्रंथ सबसे पहला है ऋग्वेद। ऋग्वेद सबसे प्राचीन था, तो आपको पता होगा जो सबसे पुरानी चीज़ें होती हैं उनके ऊपर कौवे बैठ जाते हैं, तो मतलब कौ ए, तो कौशिकी एतरे, जो सबसे पुरानी चीज़ है उसके ऊपर कौवे बैठते हैं, कौ ए, कौशिकी एतरे। नेक्स्ट यजुर्वेद। आप यज्ञ करेंगे तो तैश से करेंगे, तैश मतलब ओज। हाल ही में अयोध्या में भी राम मंदिर खुल रहा है तो यज्ञ हो रहा है, यज्ञ ओज के साथ हो रहा है, तो तैश के साथ हो रहा है। तैतरे शतपथ, तैश, तैतरे शतपथ, यज्ञ यजुर्वेद। और यजुर्वेद में ही यज्ञ कर्मकांडों के बारे में भी बताया गया है। नेक्स्ट सामवेद। सामवेद जैमिनी पंचविश मतलब जाप। शाम को जब संध्या पूजा होती है तो मंत्रों का जाप होता है। जाप जाप, जैमिनीय और पंचविश। नेक्स्ट अथर्ववेद, इसका गोपथ मतलब आ ग, आ ग, अथर्ववेद गोपथ। पुराण और उससे संबंधित वंश। पहला देखते हैं वायु पुराण गुप्त वंश। वायु जो होती है चलती है तो किसी को पता नहीं चलता है, मतलब एकदम गुप्त तरीके से चलती है, तो वायु पुराण गुप्त वंश। दूसरा मत्स्य पुराण सातवाहन वंश। मत्स्य, आपने एक्वामैन को देखा होगा, वो मछलियों को वाहन जैसे यूज़ करता था, इसलिए मत्स्य वाहन मतलब मत्स्य पुराण सातवाहन। आगे देखते हैं विष्णु पुराण मौर्य वंश, मतलब विष्णु जी के अवतार थे कृष्ण जी और हमेशा ये मोर पहना करते थे, इसलिए मोर, विष्णु मोर, विष्णु पुराण मोर वंश। एक बार फिर से इनको देख लेते हैं। वायु गुप्त इसलिए गुप्त वंश, मत्स्य वाहन इसलिए सातवाहन, विष्णु मोर इसलिए मौर्य वंश।
वैदिक नदी और उन नदियों के वर्तमान नाम। तो ये नदियां हैं जो वर्तमान में पाकिस्तान में बहती हैं, तो इनको ट्रिक से याद करने की ज़रूरत नहीं है, ये डायरेक्ट हैं। जैसे गोमल, गोमती, सुवस्तु, स्वात, क्रुभ, कुर्रम, कुंभा, काबुल। ये वैदिक नाम है, ये वर्तमान नाम है, तो इनमें कोई ट्रिक से याद करने की ज़रूरत नहीं है और ये एग्ज़ाम्स में भी नहीं आते हैं। हम देखते हैं भारत की, तो ये हैं सतुद्री सतलज। तो सतुद्री सतलज ये डायरेक्ट है, सा सा सत सत। वितस्ता झेलम, सस्ता सस्ता, कोई सस्ती चीज़ है उसे झेलना आसान है, उसे सब लोग खरीद सकते हैं, इसलिए सस्ता झेला जा सकता है। वितस्ता झेलम। अस्किनी चेनाब, आशिकी चीन, मतलब चीन से आशिकी नहीं हो सकती है। कोई भी ऐप इस समय नहीं चलेंगे क्योंकि सारे बंद हैं। चीन से आशिकी भारी पड़ेगी। वी पासा, वी व्यास, वी व्यास, तो विपासा व्यास। सदा नीरा गंडक, सदा नारी की जो इज्जत नहीं करता वो गंदा, गंडक, गंदा। सदा नारी की इज्जत न करने वाला गंदा। एक बार फिर देखते हैं। वितस्ता मतलब सस्ता, झेला जा सकता है, झेलम। अस्किनी आशिकी चेनाब चीन, मतलब अस्किनी चेनाब। विपासा व्यास, वी वी विपासा व्यास। सदा नारी की इज्जत ना करने वाला गंदा, गंडक, सदा नीरा गंडक। आगे देखते हैं। यह प्रश्न मुख्य परीक्षा के लिए इम्पोर्टेंट है कि प्रशासनिक इकाई बताइए और प्रीलिम्स में सबसे छोटी प्रशासनिक इकाई पूछी जाती है तो वो होगी परिवार। अब इसकी हम एक ट्रिक देखते हैं जो कि है पकग विष जरा। पकड़ जैसे पकड़ना होता है पकड़, उसी तरह पकग विष, विष मतलब पॉइजन, जरा थोड़ा सा, पकग विष जरा, पकग विष जरा, प क ग विष ज रा। पा से परिवार, कुल, गांव, विष, जन, राष्ट्र। जन के बाद जनपद भी बन गए थे उत्तर ऋग्वैदिक काल में, तो आप ये भी याद रखेंगे। एक बार इसको हम फिर से देख लेते हैं। पकग विष जरा, पा से परिवार है, का से कुल है, गा से गांव, विष से विष ही, जा से जनपद, और यहाँ रा से राष्ट्र। अब हम इसके कुछ क्वेश्चन आंसर भी सॉल्व कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, वितस्ता का वर्तमान नाम क्या है? यहाँ पर चार ऑप्शन हैं, तो आप पहले अपना आंसर सेलेक्ट कर लीजिए। अब हम देखते हैं, पहला ऑप्शन है रावी, इसका प्राचीन नाम क्या था? पुरुषिणी। इसे हमने ट्रिक्स में नहीं देखा था, लिखना भूल गया था, तो अब देख लेते हैं। रावी परुषिणी, पुरुष, कोई रवि है वो पुरुष है, तो पुरुषिणी, रावी पुरुषिणी मतलब रावी वर्तमान नाम है, पुरुषिणी प्राचीन नाम है। चिनाब, चीन का क्या था? चीन से आस्की मतलब अस्किनी। गंडक मतलब गंदा, कौन गंदा है? जो सदा नारी की इज्जत नहीं करता, सदा नीरा। झेलम मतलब झेलना, किस चीज़ को आसान है? सस्ती चीज़ को, मतलब वितस्ता। इसका आंसर होगा झेलम। नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पा किस नदी के तट में स्थित है? तो ये हमने पिछले ट्रिक्स के वीडियो में भी देखा था, उसे हमने अच्छे से ट्रिक्स के माध्यम से याद किया था। अगर आपने वो नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए। इसका आंसर होगा रावी, और रावी का अभी अभी हमने पढ़ा है, क्या था प्राचीन नाम? पुरुषिणी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायु पुराण किस वंश से संबंधित है? तो मौर्य, ये किसका है? मोर, मोर मतलब विष्णु, विष्णु पुराण। सातवाहन, वाहन मतलब मत्स्य, मत्स्य पुराण। गुप्त, गुप्त ही वायु होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा गुप्त वंश।